नमस्कार आप देख रहे हैं पीडियेफ नियोज पूरे मध्य प्रदेश में सुनाई दे रही है और लोग कह रहे हैं कि एक बार फिर से IPS सची नतुलकर को आना चाहिए और Operation पबित तर्चलाना चाहिए पहले आपको बताते हैं कि दुडलप का शिप गैंग अब इतनी जादा खतरनाक हो गई है कि दिल्ली के निरजबवाना और लॉरंस विस्नोई जैसी वर्दातों को अंजाम देने लगी है ये तो आपको पता यूका कि इन दौर के बदमाश अन्यल देक्षित को मारने के बाद दोनों लाइव आये थे लेकिन लाइव आने के बाद चैन सीके और शानू ने जो कहा वो अब आपको और भी ज़्यादा ढराने वाला है जिससे सुनकर दुर्लक के हत्यारे शेहनवाज जैसे बदमाशों की भी हालत खराब होने वाली है तरतल चैन सीके और शानू सागर हत्या करने से पहले लाइव आते हैं और हत्या करने के बाद भी लाइव आते हैं और कहते हैं कि तुम्हारे साथी को देड़ सो रुपए का दाना खर्च करके धेर कर दिया तुम्हारे घर में बम लगा देके सोचिए अब दुर्लक कश्यब गैंग बम से उड़ाने के धमकी दे रहा है जिसके बाद इन दौर पुलिस बड़ी शिद्ध से चैन सीके और शानू सागर की तलाश कर रही है फिलाल जिस बदमाश अनल देक्षित को गोली मारी गई थी उसे बुद्वार रात मृत गोशित कर दिया गया हत्या के मामले में उजेन और मलहर गंज इलाके के बदमाशो को पुलीस ने आरोपी मनाया लेकिन पुलीस को भी आरोपी मिले नहीं गोली मार कर हत्या करने के मामले में पुलीस शानू सागर चैन सीके, राजेश चोहान और अन्य कई लोगों पर केस तर्च किया है लेकिन उनके गिरफतारी भी नहीं हो पाई है अनिल दिक्षित जो की बंग दड़ा अपने साथी संजे खान विलकर जेतन रियादों के साथ वहां पर पहुंचा था वहां कार से आए बदमाशों ने सिर में नजदीक से गोली मारी अन भर M.O.I.A. स्पिताल में मजबा लगा रहा जिसके वज़े से अत्रिक्ट पुलीस स्पोर्स भी तैनाद करना पड़ा था और इन बदमाशों के गिरफतारी के लिए तीन टीमें अब तक बनाई गई है लेकिन अभी तक वो पुलीस के हाथ नहीं आया है लेकिन इस अत्या सीके और शानु सागर के इस वारदात के बाद अब इन दौर के गैंक्टर सल्मान लाला की कहानी तो याद ही आ गए देखना आयम होगा कि पुलीस कब तक इन हत्यारों को पकड़ पाती है फिलाल आप बने रही है इस पूरे मामले में हम आपको पलपल की अपडेट देते रहेंगे आपका बहुत बहुत शुक्रियाद जैस्त्रीमाकल